kamika ekadashi vrat 2025। 2025 में कामिका एकादशी कब है? कामिका एकादशी को पवित्रा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु के उपेंद्र स्वरूप की पूजा की जाती है। इस एकादशी के व्रत को करने से पूर्वजन्म की बाधाएं दूर होती हैं। इस पवित्र एकादशी के फल लोक और परलोक दोनों में उत्तम कहे गए हैं, क्योंकि इस व्रत को करने से हजार गौ दान के समान पुण्य प्राप्त होता है और जीवन में सुख समृद्धि आती है। कामिका एकादशी व्रत शुभ मुहूर्त 2025। साल 2025 में कामिका एकादशी का व्रत सोमवार 21 जुलाई को रखा जाएगा। एकादशी तिथि आरंभ होगी 20 जुलाई दोपहर बारह बजकर बारह मिनट पर। एकादशी तिथि समाप्त होगी 21 जुलाई सुबह नौ बजकर अड़तीस मिनट पर। कामिका एकादशी व्रत पूजा विधि। एकादशी के दिन किया जाने वाला व्रत समस्त पाप और कष्टों को नष्ट करके हर प्रकार की सुख समृद्धि प्रदान करता है। कामिका एकादशी व्रत की विधि इस प्रकार है। पहला, इस दिन प्रात काल स्नान से निवृत्त होकर पहले व्रत का संकल्प लें और भगवान विष्णु की पूजा प्रारंभ करें। दूसरा, पूजन में प्रभु को फल फूल, तिल, दूध, पंचामृत आदि अर्पित करें। तीसरा, व्रत वाले दिन भगवान विष्णु के नाम का स्मरण करें एवं भजन कीर्तन करें। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य करें। चौथा, एकादशी के अगले दिन यानी द्वादशी को ब्राह्मण को भोजन और दक्षिणा देकर विदा करें। इसके पश्चात ही भोजन ग्रहण करें। कामिका एकादशी का महत्व। कामिका एकादशी पर भगवान विष्णु का पूजन करना अत्यंत लाभकारी माना गया है। इस व्रत के प्रभाव से सबके बिगड़े काम बनने लगते हैं। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा से भक्तों के साथ उनके पितृयों के कष्ट भी दूर हो जाते हैं। कामिका एकादशी के अवसर पर तीर्थ स्थानों पर नदी, कुंड, सरोवर में स्नान करने से अश्वमेघ यज्ञ के समान फल की प्राप्ति होती है। श्री विष्णु जी को यदि संतुष्ट करना हो तो उनकी पूजा तुलसी पत्र से करें। ऐसा करने से न केवल प्रभु प्रसन्न होंगे बल्कि आपके भी सभी कष्ट दूर हो जाएंगे। कामिका एकादशी व्रत की कथा सुनना यज्ञ करने के समान है।